हेलो हेलो Gadget Brood देखने वालों, मेरा नाम है श्रेयस और आज मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि कौन से ऐसे पांच स्मार्टफोन है अंडर फिफ्टीन थाउजेंड जो आपको खरीदने चाहिए लॉकडाउन के बाद, या फिर अभी जो यहाँ पे अमेजॉन और फ्लिपकार्ट ने जो सेल स्टार्ट कर दिया है और उसमें जो फ़ोन्स की जो प्राइस है वो बढ़ गई है पहले से, तो आपको यहाँ पे प्राइस हाइक के बाद यहाँ पे कौन सा स्मार्टफोन लेना चाहिए पंद्रह हज़ार के नीचे। तो चलिए इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। जो नंबर फाइव पे स्मार्टफोन आता है मेरी लिस्ट में, वो आता है यहाँ पे Redmi Note 8, क्योंकि यहाँ पे उसमें आपको यहाँ पे मिलता है 48 मेगापिक्सल का यहाँ पे कैमरा पीछे की साइड में, और यहाँ पे उसका प्रोसेसर भी अच्छा है, 665 प्रोसेसर है। बट यहाँ पे अब जो उसकी प्राइस थी पहले वो थी यहाँ पे दस हज़ार बेस वेरिएंट के लिए चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ में। बट अब उसकी जो प्राइस हाइक हो चुकी है, अब उसकी जो प्राइस हो गई है वो है साढ़े ग्यारह हज़ार, लेकिन साढ़े ग्यारह हज़ार में भी यहाँ पे फ़ोन ठीक है कंसिडरिंग जो प्राइस अब हाइक हो गई है फ़ोन्स की बहुत ज़्यादा। तो नंबर फाइव पे ये आता है। एक और मैं मेंशन करना चाहता हूँ, नंबर फाइव पे टाई होता है, तो जो नंबर फाइव पे एक और स्मार्टफोन आता है वो है Realme 5S। उसकी जो प्राइस थी पहले दस हज़ार थी बेस वेरिएंट की, चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी की। अब जो उसकी प्राइस हो गई वो ग्यारह हज़ार हो गई, लेकिन वो फ़ोन जो है वो आउट ऑफ स्टॉक हो गया, फ्लिपकार्ट पे मिल नहीं रहा है वो फ़ोन। तो जो नंबर फोर पे स्मार्टफोन आता है वो आता है हमारा वीवो का यू ट्वेंटी, क्योंकि उसमें आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 675 प्रोसेसर और उसमें आपको मिलता है यहाँ पे बड़ी बैटरी पाँच हज़ार एम एच की विद फास्ट चार्जिंग, 18 वॉट का चार्जर जो है बॉक्स के अंदर ही मिलता है। वीवो यू ट्वेंटी में यहाँ पे ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है पीछे की साइड में, और उसमें आपको एक वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलता है। उसका जो पहले का प्राइस था वो मिलता था यहाँ पे ग्यारह हज़ार रुपये, लेकिन अब जो उसका प्राइस है वो एक हज़ार बढ़ गया है उसके बेस वेरिएंट के लिए। तो अब जो उसका प्राइस हो गया वो हो गया बारह हज़ार रुपये। तो बारह हज़ार में स्नैपड्रैगन सिक्स सेवेंटी फाइव का प्रोसेसर भी ठीक है, जस्टिफाइड है। बट इसका जो फ़ोन का स्ट्रॉन्ग पॉइंट है वो है इसकी बड़ी बैटरी पाँच हज़ार एम एच की और फास्ट चार्जिंग के साथ अठारह वाट का जो बॉक्स के अंदर ही आता है। अब मैं बात करूं यहाँ पे नंबर थ्री स्मार्टफोन की, तो जो नंबर थ्री पे आता है वो फिर से टाई हो गया यहाँ पे, वो आता है यहाँ पे हमारा सैमसंग का एम ट्वेंटी वन और सैमसंग का एम थर्टी एस, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन जो है बहुत ही सिमिलर स्मार्टफोन है, दोनों में ही आपको यहाँ पे सेम प्रोसेसर मिलता है, सेम रैम मिलती है, सेम स्टोरेज मिलती है, सेम बैटरी मिलती है छः हज़ार एम एच की, और सेम यहाँ पे चार्जर्स मिलते हैं जो कि पंद्रह वाट का है। एवरीथिंग इज सेम. यहाँ पे आपको डिस्प्ले भी यहाँ पे दोनों में ही एमोलेड डिस्प्ले मिलती है 6.3 इंच की, तो फुल एच डी प्लस की। तो आपको दोनों ही फोन्स बहुत ही सिमिलर है यहाँ पे, लेकिन कैमराज में यहाँ पे डिफरेंस है दोनों ही फोन्स में। और मैं बात करूँ इन दोनों ही फ़ोन्स का स्ट्रॉन्ग पॉइंट का, इन दोनों फ़ोन्स का स्ट्रॉन्ग पॉइंट है इनकी बड़ी बैटरी छः हज़ार एम एच की। लेकिन मैं बात करूँ अगर यहाँ पे जो प्राइस अब जो है सैमसंग एम ट्वेंटी वन का जो प्राइस है वो इस समय बेस वेरिएंट का फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी का दिखा रहा है twelve thousand seven hundred rupees और जो एम थर्टी एस का प्राइस दिखा रहा है वो फिफ्टीन थाउज़ेंड रुपीज़ दिखा रहा है। तो इसका जो प्राइस है एम ट्वेंटी वन का वो तो नहीं बढ़ा, लेकिन यहाँ पे एम थर्टी एस का जो प्राइस है वो यहाँ पे थाउज़ेंड रुपीज़ हाइक हो चुका है। तो ये दोनों फोन्स जो है मेरी लिस्ट पे थर्ड नंबर पे आते हैं। अब मैं बात करूँ अगर सेकंड नंबर पे, तो सेकंड नंबर पे जो डिवाइस आता है वो आता है हमारा Redmi Note 9 Pro, क्योंकि उसमें आपको यहाँ पे मिलता है स्नैपड्रैगन 720G का प्रोसेसर, बड़ी बैटरी 5020 mAh की, और उसमें 18 वाट का चार्जर भी बॉक्स के अंदर मिलता है। और Redmi Note 9 Pro में आपको यहाँ पे लेटेस्ट पंच होल डिस्प्ले मिलता है, आईपीएस डिस्प्ले है। हालांकि कुछ प्रॉब्लम्स हैं उसके डिस्प्ले में, बट उसका जो कैमरा है वो उसका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। अगर आपको सिर्फ कैमरा के लिए फ़ोन चाहिए तो hands down Redmi Note 9 Pro का कैमरा बहुत बढ़िया है यहाँ पे। तो अगर मैं बात करूँ उसके प्राइस की, प्राइस हाइक की, तो प्राइस उसका जो पहले था लॉकडाउन से पहले वो था thirteen thousand rupees base variant का, फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी का। लेकिन अब जो उसकी प्राइस बढ़ गई है वो हो गया है thirteen thousand nine hundred ninety nine, जो कि फोर्टीन थाउजेंड है। तो जो उसकी प्राइस है वो बढ़ चुकी है। तो स्ट्रॉन्ग पॉइंट इस फोन का है कैमरा। अगर आपको कैमरा के लिए फ़ोन चाहिए तो आप यहाँ पे Redmi Note 9 Pro को ले सकते हो। तो ये मेरी लिस्ट पे सेकंड नंबर पे आता है। तो जो नंबर वन स्मार्टफोन आता है under fifteen thousand hands down, वो आता है हमारा Realme 6, क्योंकि उस फोन को आज तक कोई बीट नहीं कर पाया पंद्रह हज़ार के बजट में। अगर मैं बात करूं उसमें आपको मिलता है यहाँ पे 90 हर्ट्ज की डिस्प्ले, मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी टी प्रोसेसर, और उसकी जो प्राइस हाइक हुई है, पहले उसको प्राइस थी उसकी बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, अब जो उसकी प्राइस हो गई है वो तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये हो गई है, चौदह हज़ार रुपये। तो उस हिसाब से भी उसमें आपको चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज मिलती है, और नाइन्टी हर्ट्ज की आपको I P S की डिस्प्ले मिलती है फुल एच डी प्लस की, बट यहाँ पे पंच होल डिस्प्ले मिलता है। बट यहाँ पे जो उसकी स्मूथनेस है वो यहाँ पे काफ़ी अच्छी, नाइन्टी हर्ट्ज की डिस्प्ले आपको पंद्रह हज़ार के बजट में मिल रही है। थर्टी वाट्स का चार्जर इनबॉक्स ही मिलता है, तो फ़ोन आपका काफ़ी तेज़ चार्ज कर देता है। ये सब पैकेज है। हालांकि कैमरास उसमें आपको 64 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, बट यहाँ पे इतना अच्छा कैमरा नहीं है, रिव्यूज़ बताते हैं यहाँ पे। मैं अगर पैकेज की बात करूँ, अगर पंद्रह हज़ार के नीचे, मेरे हिसाब से तो Realme 6 बढ़िया है। अब क्योंकि प्राइसेस जो है वो बढ़ गई है लॉकडाउन के बाद, तो Realme 6 जो है वो नंबर वन मेरे हिसाब से स्मार्टफोन रहता है अंडर फिफ्टीन थाउजेंड। तो ये थी मेरी top five phones under fifteen thousand, पांच ऐसे बढ़िया फ़ोन्स पंद्रह हज़ार के नीचे जो आप खरीद सकते हो लॉकडाउन के बाद, प्राइस जो बढ़ने के बाद, प्राइस हाइक के बाद। तो मेरी तरफ से इतना ही इस वीडियो में दोस्तों। प्लीज़ लाइक करें इस वीडियो को, और अगर आपको वीडियो नहीं भी पसंद आई तो डिसलाइक करें इस वीडियो को। आपका लाइक और डिसलाइक करना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपको यहाँ पे मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you friends for watching this video.